दोस्तों, आपने बात सुनी होगी कि पहले के ज़माने में भी प्रेगनेंसी होती थी, बच्चे होते थे, पहले तो इतनी सोनोग्राफी की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। तो ऐसा क्या हुआ कि आजकल के डॉक्टर सोनोग्राफी एडवाइस करते हैं, इतने अल्ट्रासाउंड की आवश्यकता पड़ती है प्रेगनेंसी में, कहीं कोई साजिश तो नहीं दोस्तों? दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में इस चीज़ का जवाब देंगे। और दोस्तों आज हम लोग दो ऐसे केसेस की बात करेंगे जो कि दोस्तों ना सिर्फ उस फैमिलीज के लिए इंपॉर्टेंट थे, बल्कि वो दो केस हमारे लिए, आपके लिए, हम एज अ समाज के लिए, सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये, ये केस के बारे में, इन दोनों केसेस के बारे में आपका जानना आज बहुत जरूरी है। फिर दोस्तों हम लोग एक ऐसी बाधा की भी बात करेंगे, एक, एक ऑब्स्टेकल है दोस्तों जो मॉडर्न मेडिकल साइंसेस की जितनी एडवांसेस हैं, जितनी रिसर्चेस हैं, जो नई नई मशीन्स आ रही हैं, उनके फायदे को आम जनता तक पहुंचने से रोक रही है। इस बाधा के बारे में भी बात करेंगे दोस्तों। और हम लोग ये भी जानेंगे कि ये बाधा कैसे दूर हो सकती है। नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Aditya Mishra, consultant radiologist and fetal medicine. दोस्तों हमारा जो चैनल है इस पे हम लोग ऑथेंटिक मेडिकल नॉलेज को जनसाधारण की भाषा में लगातार लाने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स में इसके बारे में जरूर डिस्कस करिए। नोटिफिकेशंस बेल को भी जरूर प्रेस करिएगा, इससे जो हम रेगुलर वीडियोस लाते रहते हैं नए नए विषयों पे और लाते रहेंगे, वो आपसे मिस ना हो, आप तक पहुंच सके दोस्तों। तो दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं अपने दो इंपॉर्टेंट केसेस से। एक लेडी है दोस्तों, हम लोग के पास आती है अल्ट्रासाउंड कराने सातवें महीने प्रेगनेंसी में। वो कहीं पेरिफेरी मतलब कहीं गांव से आती है दोस्तों। उसके घर वालों ने डिसाइड किया कि हम लोग बच्चे के डिलीवरी शहर में एक हॉस्पिटल में कराएंगे। सातवें महीने पे आई दोस्तों अल्ट्रासाउंड कराने, हम लोगों ने उसका अल्ट्रासाउंड किया। जब अल्ट्रासाउंड किया तो दोस्तों उसमें हमने देखा कि ट्विंस थे, लेकिन जो दोस्तों चिंता का विषय था वो दोनों ट्विंस आपस में जुड़े हुए थे, चेस्ट और पेट से जुड़े हुए थे दोस्तों। ये दोस्तों सत्य घटना है। उसके बाद जब उसके परिवार को बताया गया तो परिवार में जो खुशी का माहौल था उससे एक चिंता का माहौल परिवर्तित हो गया दोस्तों। उनमें तमाम प्रकार के प्रश्न लोग पूछने लगे कि अब आगे क्या भविष्य होगा, क्या दोनों बच्चे अलग हो पाएंगे, क्या हेल्दी रह पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे दोस्तों। अच्छा, अब सातवें महीने की प्रेगनेंसी थी तो टर्मिनेशन का भी ऑप्शन नहीं रह गया उनके पास में। फिर दोस्तों उन्होंने कई डॉक्टरों की सलाह भी ली डिलीवरी के पहले कि आगे क्या होगा। फिर डॉक्टरों ने रिस्क समझाए कि ऑपरेशन होगा, हो सकता है बच्चा बच भी सकता है कि नहीं बच सकता है, ऐसा भी हो सकता है। उन्होंने दोस्तों प्रेगनेंसी कंटिन्यू की, सिजेरियन हुआ, बच्चा बाहर आया। फिर दोस्तों डॉक्टरों के अथक प्रयास के बाद भी उन दोनों बच्चों में इतना सीवियर जोड़ था, ऐसी तरीके से आपस में जुड़े हुए थे, उनके ऑर्गन्स इतने ज्यादा आपस में फ्यूज थे कि उनको सेपरेट करना मुश्किल रहा और ये बच्चे इन्फेक्शन से इनको बचा पाना डॉक्टरों के लिए मुश्किल रहा दोस्तों, नहीं बचा पाए दोस्तों। अब दोस्तों आते हैं हम लोग अपने दूसरे केस पे। ये दोस्तों ये भी एक गर्भवती महिला है, ये हम लोगों के पास पहला अल्ट्रासाउंड कराने आठवें महीने पे आती है।
तो दोस्तों इस पे जब हम लोग अल्ट्रासाउंड करते हैं तो देखते हैं दिमाग में बहुत सूजन है बच्चे के। जो दिमाग में सूजन है दोस्तों, फिर हम लोग और उसका कारण ढूंढने की प्रयास करते हैं, हाइड्रोकेफेलस है उसका कॉज ढूंढने का प्रयास करते हैं दोस्तों सोनोग्राफी पे। फिर देखते हैं उसके पीठ में एक स्वेलिंग है जिसको हम लोग मेनिंगोसील कहते हैं। दोस्तों ये बहुत ही आम समस्या है, अगर एनॉमलीज में पाई जाती है कि पीठ में स्वेलिंग मेनिंगोसील है और ब्रेन में सूजन है। तो दोस्तों इस चीज के बारे में उसको परिवार को बताया जाता है। क्योंकि दोस्तों आठवें महीने प्रेगनेंसी है तो प्रेगनेंसी कंटिन्यू ही करनी है, प्रेगनेंसी कंटिन्यू की जाती है, न्यूरोसर्जन से डिस्कस किया जाता है। जब बच्चा दोस्तों डिलीवर होता है तो उसके बाद उसके कुछ ऑपरेशंस भी होते हैं। अनफॉर्चुनेटली बहुत अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिल पाए क्योंकि दोस्तों सूजन जो थी ब्रेन में बहुत सीवियर डिग्री की थी, तो बच्चा बहुत अच्छा फंक्शनल स्टेटस अभी तक नहीं पहुंच पाया दोस्तों। तो दोस्तों एक दुखदाई स्थिति है, एक सैड सिचुएशन है जो हम लोगों को रेगुलरली देखने को मिलती है। एक पैराडॉक्स है दोस्तों, एक विरोधाभास है। एक तरफ एडवांस्ड मेडिकल साइंस, नई नई रिसर्चेस, नई नई मशीन्स, नए नए हॉस्पिटल्स और दूसरी तरफ दोस्तों ऐसे केसेस। तो दोस्तों ऐसा क्या है, ऐसी कौन सी बाधा है दोस्तों जो इन सारी रिसर्चेस को, इन सारे नए नए मेडिकल एडवांसेस को आम जनता तक, समाज के आखिरी पायदान के व्यक्ति तक पहुंचने से रोक रही है दोस्तों? दोस्तों ये बाधा हम सबके लिए जानना बहुत जरूरी है, नहीं तो ये सारी जो हम लोग मेडिकल एडवांसेस की बात करते हैं, नई नई रिसर्चेस की बात करते हैं, एडवांस इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं दोस्तों, इन सारी चीजों के फायदे एक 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 शहरी इलाकों तक सीमित रह के रह जाएंगे, कुछ पढ़े लिखे लोगों तक सीमित रह के रह जाएंगे, कुछ संपन्न लोगों तक सीमित रह के रह जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये बाधा क्या है? ये दोस्तों ये बाधा है, इस बाधा का नाम है दोस्तों जागरूकता, अवेयरनेस। इस बाधा को दूर कौन कर सकता है दोस्तों? अगर जनता में इन सब चीजों के प्रति अवेयरनेस नहीं हुई तो ये अवेयरनेस फैलाने की जिम्मेदारी हम लोगों की है, हम एज अ डॉक्टर्स, आप एज अ समाज, हम सब लोग दोस्तों इसकी जागरूकता आम जनता तक पहुंचने की जिम्मेदारी है। जैसे एक कंडीशंस, इस तरह की मेडिकल परिस्थितियां हम लोग को जो बचा सकते हैं, जो प्रिवेंटेबल सिचुएशन है, वो चीजें दोस्तों हमें दोबारा देखने को ना मिले और जिससे सारी मेडिकल एडवांसमेंट्स हैं जो वो आखिरी पायदान तक के व्यक्ति के, समाज के हर वर्ग तक दोस्तों ये चीज पहुंच सके, कोई इससे वंचित ना रहे दोस्तों। फिर दोस्तों एक आपने एक चीज दलील सुनी होगी लोगों की, जिसके बारे में हम लोगों ने स्टार्टिंग में बात की कि पहले के जमाने में भी बच्चे होते थे, प्रेगनेंसीज होती थी, तब क्यों नहीं सोनोग्राफी कराई जाती थी और अब क्यों ज़्यादा कराई जाती है। इसमें कुछ लोग अलग अलग प्रकार की थ्योरीज देते हैं, कहते हैं कोई साजिश है, कोई कोई कुछ और चल रहा है ऐसा जो है। तो दोस्तों इसमें आप इस इस बात को उन्हीं लोगों से जो लोग ये दलील देते हैं उनसे कहिएगा आप कि थोड़ा सा और सोचें, थोड़ा सा और अपने यादाश्त पे जोर डालें, तो वो लोग आपको बताएंगे कि पहले के जमाने में छह बच्चे, आठ बच्चे, दस बच्चे, बारह बच्चे तक दोस्तों एक एक लेडी के होते थे। और थोड़ा और सोचेंगे तो फिर वो बताएंगे उन उन बच्चों में से फिफ्टी परसेंट, आधे से ज्यादा बच्चों की मृत्यु हो जाती थी और कुछ अपंग और लाचार भी होते थे दोस्तों।
तो दोस्तों इस पूरी स्थिति से हम लोगों को अवगत रहना जरूरी है कि जब नहीं होता था तब क्या होता था। आज के समय में परिवेश बदला, परिस्थितियां बदली दोस्तों। आज के समय में दंपतियों के पास ये ऑप्शन है जो चीज बच सकती है दोस्तों, और 10 बच्चे 12 बच्चे प्लान करने की ना तो किसी का समर्थ है ना किसी का पास समय है इतना दोस्तों। तो दोस्तों तो हम सब लोग मिलकर डिसाइड करते हैं कि इस जागरूकता को कि प्रेगनेंसी में टाइमली अल्ट्रासाउंड, समय पे अल्ट्रासाउंड हो दोस्तों, कि जैसे अगर कोई प्रॉब्लम मिले तो ये उस दंपत्ति के पास ये ऑप्शन रहे कि प्रेगनेंसी टर्मिनेट करने का भी ऑप्शन रहे, बहुत लेट स्टेज में सोनोग्राफी ना हो। तो timely ultrasound in pregnancy, pregnancy में समय पे अल्ट्रासाउंड की जागरूकता दोस्तों जन जन तक इस बात को हम लोग अपना मैसेज पहुंचाएं, इसकी जागरूकता फैलाएं, जैसे दोस्तों इस प्रकार के केसेस और इस प्रकार की स्थितियों से हम सब बच सकें। दोस्तों अगर आपके मन में कोई विचार हो तो दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलिएगा। थैंक यू दोस्तों।